इसमत के अनुसार दंड का लक्ष है कि कोई फिर उस अपराद को नहीं करें, अपराधी को दंड केवल उसी को वैसे अपराधों से रोकने के लिए नहीं, अपितू भविश्य में भी वह अपराध रोक जाए, इसलिए दिया जाता है, चोरी और दकैती के लिए दंड इसलिए दिया जाता है कि वैसे कर्म फिर नहों, इसके अनुसार दंड देने से अपराध का निवर्तन होता है, अर्थात रोक जाता है, इसकी मान्यता है कि शारीरिक या मानसिक कष्ट के रूप में दंड देने से अपराधी तथा अन्य लोगों में भय का संचार होता है, अता भव सार मृत्यू दंडवर्जित नहीं है इसमत की विशेषता है कि यह समाज के भविश्य को दृष्टी में रखता है